हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको हलवाई स्टाइल आलू प्याज की khasta kachori बनाने का बिल्कुल अलग और नया तरीका बताऊंगा। इस तरह से भी कचौरी बनाएंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और खस्ता बनेगी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कचौरी बनाने के लिए हमें डो लगा के तैयार करेंगे। तो दो कप मैंने मैदा लिया है। आप मैदे की जगह आटे का यूज़ भी कर सकते हैं। तो मैदे को आपने एक बाउल में डाल देना है और मैदे का जो वेट है वो तीन सौ ग्राम है। एक छोटा चम्मच आप इसमें नमक ऐड कर दीजिए। एक छोटा चम्मच आपने इसमें अजवाइन ऐड करनी है। अजवाइन डाइजेशन के लिए बढ़िया होती है। और थोड़ी सी आपने इसमें कुटी काली मिर्च ऐड करनी है तीखा करने के लिए। थोड़े से chilli flakes ऐड कीजिए और इसके साथ में थोड़ी सी आपने kasoori methi ऐड करनी है। kasoori methi को आपने ना रोस्ट नहीं करना है, इसी तरह से डाल देना है। kasoori methi से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। सारे Ingredients को अच्छी तरह से आपने मिक्स कर लेना है। अब खस्ता करने के लिए आपने इसमें मोइन ऐड करना है। तो तीन बड़े चम्मच आपने इसमें देसी घी ऐड करना है। आप डालडा वनस्पति घी डाल सकते हैं, ऑयल का यूज़ भी कर सकते हैं। और अच्छी तरह से घी को भी मिक्स कर लीजिए। इससे आपकी जो कचौरी है ना एकदम खस्ता बनेगी और खाने में थोड़ी कुरकुरी रहेगी। तो ये देखिए घी को अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया। अब आपने इसमें पानी ऐड करना है। तो थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी ऐड कीजिए और मैदे को अच्छी तरह से आपने पानी के साथ यहाँ पे मिक्स कर लेना है। जो आपने डो लगाना है थोड़ा सा टाइट डो लगा के तैयार करना है, क्योंकि हम लेयर कचौरी बना रहे हैं तो इसके लिए आपको टाइट डो बनाना पड़ेगा यहाँ पे। और क्या देखिए अच्छी तरह से मैदे को इकट्ठा कर लिया है। थोड़ा सा इसको गूंद भी लीजिए ताकि इसमें जो लम्स होते हैं ना पूरी तरह से ख़त्म हो जाए। अब मैदे को आपने ज़्यादा देर भी नहीं गूंदना है, एक से डेढ़ मिनट तक इसको गूंदिए और अच्छी तरह से इसको इकट्ठा करके देखिए इस तरह से मिक्स कर लीजिए। दस मिनट का आपने इसको रेस्ट देना है। जब तक हम इसको रेस्ट दे रहे हैं ना तब तक हम इसकी लेयर का मिक्सचर बना लेते हैं जो इसमें हम लच्छे बनाएंगे। एक बाउल लेना है, उसमें दो क्यूब बटर के ऐड करेंगे। आप बटर की जगह घी का यूज़ कर सकते हैं, वनस्पति डालडा घी का यूज़ भी कर सकते हैं। एक चम्मच आप इसमें ना मैदा ऐड कर दीजिए और बटर के साथ मैदे को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। इसको हम ना कचौरी के लच्छे बनाएंगे, वहाँ पे यूज़ करेंगे। और इसके बाद हम ना कचौरी की स्टफिंग का मिक्सचर बना लेते हैं। यहाँ मैंने कढ़ाई ली है, उसमें एक बड़ा चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल जैसे गर्म हो जाएगा, एक छोटा चम्मच आपने कूटा हुआ साबुत धनिया ऐड करना है। आधा चम्मच आप इसमें साबुत जीरा ऐड कीजिए। आधा चम्मच आपने इसमें saunf ऐड करनी है। saunf से हल्का सा मीठा फ्लेवर आता है। और मसालों को आपने हल्का सा यहाँ पे मीडियम फ्लेम में पका लेना है, थोड़ा सा इनमें कलर आने देना है। कि देखिए कलर आ चुका है। थोड़ी सी आपने हींग ऐड करनी है। हींग बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देती है इसमें। और फिर आपने इसमें बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर देना है। प्याज को अपना स्लाइस काट के भी डाल सकते हैं यहाँ पे। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो प्याज को यहाँ पे स्किप भी कर सकते हैं। तो प्याज को आपने एक से डेढ़ मिनट तक यहाँ पे हाई फ्लेम में पका लेना है ताकि प्याज का जो कच्चा टेस्ट है वो ख़त्म हो जाए। फिर आपने इसमें ना थोड़ा सा करी पत्ता ऐड करना है और करी पत्ता को भी तड़के में आपने यहाँ पे मिक्स कर लेना है। फिर आपने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है। तो एक छोटा चम्मच देखिए मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड कर दिया है। अदरक लहसुन के पेस्ट को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। थोड़ी देर आप इसको पका लीजिए ताकि इसका जो कच्चा टेस्ट है ना वो ख़त्म हो जाए। तो ये देखिए प्याज को यहाँ पे ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, मसाले ऐड कर दीजिएगा। एक छोटा चम्मच आपने यहाँ पे नमक ऐड करना है। आधा चम्मच आपने इसमें हल्दी पाउडर ऐड करना है। आधा छोटा चम्मच आप इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड कीजिए। एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर ऐड करना है। आधा चम्मच आप इसमें जीरा पाउडर ऐड कीजिए, कच्चा जीरा पाउडर का यूज़ किए। और थोड़ी सी आपने इसमें रोस्ट की kasoori methi ऐड करनी है। थोड़ा सा garam masala powder ऐड कीजिए।
गैस की फ्लेम एकदम लो रखनी है। 20 से 30 सेकंड तक मसालों को मिक्स करके थोड़ा सा यहाँ पे पका लीजिए और फिर आपने इसमें आलू ऐड करना है। तो यहाँ पे मैंने देखिए पाँच आलू लिए थे मीडियम साइज़ के, उनको मैंने मैश कर दिया है। तो आलू को थोड़ा सा मैश करके डालिएगा ताकि आलू के थोड़े से चंक्स रहें इसके अंदर। तो ये देखिए आलू भी डाल दिए और इसके बाद आलू को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। लगभग 30 से 40 सेकंड तक गैस की फ्लेम आपने हाई रखनी है और उसके बाद ज़्यादा आपने आलू को पकाना नहीं है, ज़्यादा पकाएंगे तो ये मसाला जो है ना गीला हो जाता है। तो इस तरह से देखिए आलू मैंने अच्छे से गर्म कर दिया है। अब गैस की फ्लेम आपने बंद कर देनी है और इस मिक्सचर को आप एक बाउल में निकाल लीजिए ताकि जो मिक्सचर है जल्दी से ठंडा हो जाए। फिर इसी कढ़ाई को मैंने धो लिया और इसमें हम ऑयल ऐड करेंगे। तो एक लीटर यहाँ पे मैंने ऑयल लिया है और क्या देखिए ऑयल को मैंने कढ़ाई में डाल दिया है। एकदम लो फ्लेम में इसको गर्म होने दीजिए। दूसरी साइड में थोड़ा सा मैंने ना देखिए पनीर भी ऐड किया यहाँ पे, आलू का जो मसाला हमने बना के रखा था और पनीर को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अब ये जो मिक्सचर है देखिए थोड़ा ठंडा हो चुका है, इसके आपने ना छोटे छोटे बॉल बना लेने हैं। ये देखिए इस तरह से जितने भी इसके बॉल बनते हैं उतने बना के रख लीजिए ताकि जब हम स्टफिंग करें तो जल्दी जल्दी स्टफिंग हो जाए। और यहाँ पे डो लगाए हुए दस मिनट हो चुके हैं और हमारा जो डो है देखिए अच्छी तरह से सेट भी हो चुका है और इसके थोड़ा सा इसको इस तरह से मसल लीजिए। अब आपने इसकी रोटियां बनानी है तो बड़ा पेड़ा बनाना है। देखिए इसका इस तरह से एक बड़ा सा पेड़ा तोड़ लीजिए। इसको आपने बेलन की सहायता से ना थोड़ा पतला करके बेल लेना है। यहाँ पे इस तरह सीधे में बेलिए, फिर इसको घुमा के इस तरह से बेल लीजिए। तो इस तरह से आपने ना तीन रोटियां बना के तैयार करनी है, क्योंकि हम lacha kachori बनाएंगे ना तो लच्छे कैसे निकालने हैं वो तरीका आपको बताता हूँ। कि देखिए तीन रोटियां मैंने बना के तैयार कर ली हैं। अब इसके बाद आपने जो बटर रखा हुआ मैदे के साथ मिक्स करके ना इनके ऊपर आपने थोड़ा थोड़ा बटर लगाना है। ये देखिए इस तरह से बटर लगाने से होगा आपके जो लच्छे एकदम परफेक्ट बनेंगे और आपकी जो कचौरी है ना और ज़्यादा खस्ता बनेगी। तो ये देखिए बटर के ऊपर हमने दूसरी रोटी लगा दी है और इसको भी अच्छी तरह से ना चिपका दीजिए। फिर आपने थोड़ा सा बटर और लगाना है देखिए तीसरी रोटी के ऊपर और उसको भी आपने ऊपर से ना कवर कर देना है। अच्छी तरह से इसको ना इस तरह से कि प्रेस कर दीजिए। अब आपने बेलन की सहायता इसको ना फिर से बेल लेना है और इसकी एक पतली सी बड़ी सी रोटी बना के तैयार कर देनी है। इससे आपकी जो काफ़ी सारे खस्ता कचौरी है ना वो बन के तैयार हो जाती हैं। और ऊपर जो बड़ी सी रोटी बनाई होगी थोड़ा थोड़ा सा बटर इसके ऊपर और लगा दीजिए इस तरह से देखिए। अब आपने इसको ना एक साइड से राउंड कर देना है, तो इस तरह से देखिए इसको फोल्ड कर दीजिए। अच्छे से आपने इसको टाइट करके फोल्ड करना है। ये देखिए इस तरह से आप इसका एक रोल बना लीजिए और इसके बाद आपने इसकी ना कटिंग करनी है। तो पहले आप इसको वन बाई टू कर दीजिए देखिए इस तरह से, और वन बाई टू करने का दिखाता हूँ कितने ज़बरदस्त इसके लच्छे हैं। आप इसकी ना पापड़ी बनाना चाहें तो लच्छा पापड़ी भी बना के तैयार कर सकते हैं। छोटे छोटे पीसे में कटिंग कीजिए और बेल के आप इसको फ्राई कर सकते हैं। तो क्या देखिए यहाँ पे कचौरी बनाए, थोड़े से बड़े बड़े पेड़े बनाने आपने इसके। और फिर आपने जो साइड की लेयर रहती है इसको नीचे से इस तरह से बंद कर दीजिए और ऊपर से आपने इस तरह से देखिए इसको दबा देना है। तो इससे जो बटर है वो इसके अंदर रहेगा और अच्छा खस्तापन भी आएगा जब इसको फ्राई करेंगे। बेलन की सहायता से आपने इसको बेल लेना है। जो साइड हमने नीचे से चिपकाई थी ना उसको आपने ऊपर को करना है, ठीक है। लच्छे वाली साइड आपने नीचे को करनी है।
आलू का जो मसाले का आपने बॉल बना के रखा होगा कि देखिए इस तरह से फोल्ड कीजिए, दूसरी साइड से भी आप इसको फोल्ड कीजिए, फिर आपने इस साइड से इसको फोल्ड करना है इस तरह से। और पानी वगैरह लगाने की ज़रूरत वैसे नहीं है यहाँ पे, क्योंकि अच्छी तरह से देखिए आपने दोनों कोनों को इस तरह से ना जोड़ देना है। यहाँ पे अच्छे से दबा दीजिएगा ताकि जब इनको फ्राई करें ये खुले ना। और फिर आपने कचौरी को ऊपर वाली साइड से इस तरह से देखिए दबा देना है ताकि जो आलू का मसाला है चारों तरफ फैल जाए। थोड़ा सा आप इसको राउंड शेप दे दीजिए। तो इसी तरह से आपने सारी की सारी कचौरियाँ जो है बना लेनी है और फिर आपने इनको फ्राई करना है। अब फ्राई करने के लिए ऑयल का टेम्परेचर आपने ना मीडियम टू लो रखना है। जब आप ऑयल में कचौरी डालेंगे फ्राई करने के लिए हल्के हल्के से बबल्स आने चाहिए, आराम से फ्राई करेंगे, बहुत ही ज़बरदस्त खस्ता बनेगी कचौरियाँ। और के देखिए एक बार मैं सारी कचौरियाँ मैंने डाल दी हैं। लगभग तीन मिनट तक आपने लो फ्लेम में फ्राई करना है। उसके बाद आप गैस की फ्लेम ना मीडियम कर दीजिए और इनको कम से कम बारह से पंद्रह मिनट तक आपने फ्राई होने देना है। इतनी देर में कचौरियाँ जो है अच्छी तरह से पक जाएंगी, बाहर से बढ़िया कलर आ जाएगा। और के देखिए जब यहाँ पे बबल्स आना थोड़े से कम हो जाएंगे, उसके बाद गैस की फ्लेम लास्ट में ना दो मिनट तक आपने बढ़ा देनी है, मतलब बारह मिनट तक आपने मीडियम फ्लेम फ्राई करना है और उसके दो मिनट तक ना इनको हाई फ्लेम फ्राई कीजिए ताकि कचौरियों के बाहर से एक अच्छा कलर आ जाए। तो ये देखिए कचौरियों के बाहर से एकदम परफेक्ट कलर आ चुका है और अच्छी तरह से फ्राई भी हो चुकी हैं। इसके बाद आपने इनको ऑयल से निकाल लेना है और दो से तीन मिनट तक इनको ना थोड़ा सा ठंडा होने दीजिएगा। और इसके बाद देखेंगे ना क्या ज़बरदस्त देखिए कचौरियाँ तैयार हो चुकी हैं। जैसे थोड़ी सी ठंडी हो जाएंगी एकदम खस्ता हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.